अस्सलाम वालेकुम। अपने लेक्चर सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज भी हमारा टॉपिक ई ऑफिस ही रहेगा। क्योंकि ई ऑफिस में सीखने के लिए काफ़ी सारी चीज़ें हैं तो मैं कोशिश कर रही हूँ स्टेप बाय स्टेप आपको सब दिखाऊं, बिकॉज़ एक साथ अगर दिखाया जाएगा तो आप एक तो बोर हो जाएंगे और दूसरा वो सर के ऊपर से चला जाएगा। तो चलिए आज जो हमारा है थर्ड लेक्चर है ई ऑफिस पे, आज हम क्या-क्या सीखेंगे कि किस तरीके से एक फ़ाइल को हम पार्क करते हैं, Unpark करते हैं और ये पार्क है क्या, सर्च ऑप्शन क्या है, किस तरीके से हम सर्च कर सकते हैं, Advanced क्या है, फाइल मूवमेंट्स क्या होती है, एक फ़ाइल की डिटेल कहाँ से हम निकाल सकते हैं, Pull Up क्या है और किस तरीके से हम पुल कर सकते हैं एक फ़ाइल को, और रेफरेंसेस किस तरीके से हम एक नोट में कर सकते हैं। ये हमारा रिपीट रहेगा ये टॉपिक, बिकॉज कुछ लोगों ने मुझे कहा था कि मैं उनको ये टॉपिक फिर से समझाऊं, ठीक है। तो चलिए हम डायरेक्टली अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेते हैं। तो जैसे मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताया था, जब हम लॉगिन करते हैं अपने अकाउंट में तो बाय डिफ़ॉल्ट हम फाइल्स के इनबॉक्स में लैंड कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास बहुत सारी फाइल्स है, तो मैं किसी भी फाइल को यहाँ पे जो है पार्क करना चाहती हूँ। पार्क मतलब अगर मेरे पास कोई फाइल है इनबॉक्स में, ठीक है, सेंट में नहीं, इनबॉक्स में, बिकॉज सेंट वाली फाइल्स तो आपके पास होती है नहीं। मेरे पास इनबॉक्स में कुछ फाइल्स है, इन फाइल्स में कोई फाइल ऐसी है जिसकी मुझे फ़िलहाल कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, मुझे इस पर कोई काम नहीं करना है, ये वन टाइम फाइल थी या लाइक दैट कुछ था, या ईयरली फाइल है, साल में एक बार काम होता है। तो जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ई ऑफिस में हम फाइल को क्लोज नहीं कर सकते हैं, ना तो डिलीट कर सकते हैं। तो जो क्लोजिंग का ऑप्शन है वो ई ऑफिस में है, लेकिन हर किसी के पास वो अवेलेबल नहीं है। वो मतलब सिलेक्टिव बंदों के पास, यानी सिलेक्टिव अकाउंट होल्डर्स के पास, जैसे आपका एचओडी रहा, या एचओडी अगर किसी के फेवर में वो रिक्यूशन करे कि इस एम्प्लॉय के अकाउंट में मुझे क्लोज ऑप्शन चाहिए, तो तब जाके वो क्लोज ऑप्शन मिलता है। अदरवाइज आप ई ऑफिस में ऐसे ही फाइल को क्लोज नहीं कर सकते हैं और ना ही डिलीट कर सकते हैं, because e option sorry e office में डिलीटिंग का कोई भी ऑप्शन नहीं है, ना ही रिसीट डिलीट होता है और ना ही फाइल, ठीक है। और क्लोज खाली तब होगा जब आपके अकाउंट में वो ऑप्शन आपको प्रोवाइड किया जाएगा एनआईसी की तरफ से, और वो ऑप्शन हर किसी को नहीं दिया जाता, आपके एचओडी के पास होता है या आपके कुछ डेजिग्नेटी ऑफिसर्स के पास होता है, या एचओडी अगर किसी के फेवर में वो चाहे तो रिक्यूशन कर सकती है, ठीक है। अगर अब अगर आपके अकाउंट में कुछ फाइल्स है उन फाइल्स में से आपको कोई फ़ाइल ऐसी है जो आपको चाहिए ही नहीं फ़िलहाल, साल भर के लिए नहीं चाहिए या ईयरली कभी कभार आपको जो है वो फ़ाइल की ज़रूरत पड़ती है तो उस फ़ाइल को हम क्या करते हैं, अपने इनबॉक्स से हटा के फ़िलहाल हम उसे पार्किंग में रख सकते हैं, ठीक है? यानी पार्क कर सकते हैं, यानी कि कहीं पे जो है साइड में रख सकते हैं सो that आगे जब भी कभी उसकी ज़रूरत पड़े तब हम निकाल सकते हैं। सपोज़ मैं यहाँ पे एक आपको एग्जाम्पल देती हूँ, हमारे पास जो है विंटर में एक बार हमें जो है कुछ सीजनल लेबर्स को एंगेज करना पड़ता है डिपार्टमेंट्स को, ठीक है? सो that वो हार्ड कोक स्टोव जिन्हें हम बुखारी के नाम से जानते हैं, उनको जो है इंस्टॉल करे, फिर विंटर में जलाए तो वो फ़ाइल साल में एक बार बनती है। तो ऐसी फाइल्स या बाकी सारी कोई फाइल्स जिनकी आपको फिर साल भर ज़रूरत ही नहीं पड़ती है तो आप उनको अपने इनबॉक्स के बजाय पार्क करके रख सकते हैं, ठीक है? तो आप देख रहे हैं यहाँ पे जो है पार्कड का एक ऑप्शन आता है इनबॉक्स के अंदर, हम वहाँ जाके जो है पार्किंग में अपनी फाइल्स रख सकते हैं। अब किस तरीके से हम वो फाइल्स रखेंगे वो हम देखेंगे, ठीक है। सपोज मेरे पास ये फाइल है रोटेशन ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़, ठीक है, मुझे इस फाइल को पार्क करना है। पहले तो मैं इसको सिलेक्ट करूंगी। सिलेक्ट किस तरीके से करूंगी, जो साइड में ये स्क्वायर बॉक्स है इस पर क्लिक करूंगी। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया उसके बाद आप देखते हैं ऊपर एक ऑप्शन आता है मोर। मोर पे आप क्लिक करेंगे तो वहां पे आपको तीन ऑप्शन आएंगे, park file, park file history, close file history. तो आप जो है पार्क फाइल पे क्लिक करेंगे। जैसे आपने पार्क फाइल पे क्लिक किया तो उसके बाद जो है वहां से इस तरीके का एक विंडो ओपन हो जाएगा कि आपको जो है ये पार्क फाइल जो करनी है इसका पार्किंग ड्यू डेट क्या है, यानी कि किस डेट तक आपको ये पार्किंग में रखनी है, सो that उस डेट के बाद अगर आपने इसको नहीं निकाला तो ये ऑटोमेटिकली आपके इनबॉक्स में आ जाएगी या फिलहाल उस डेट तक तो एटलीस्ट आपके पार्कड वाले सेक्शन में रहेगी, ठीक है। उसके बाद आप रिमार्क्स भी लिखेंगे कि आपको क्यों ये फाइल पार्क करनी है, ठीक। तो सपोज फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे जो है इस फाइल में पार्किंग डेट जो है वो दे दिया इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस और मैंने यहाँ पे रिमार्क्स में लिख दिया no sorry not needed this year any more, यानी कि मुझे ये फाइल इस बार जो है इस साल अब नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद जो है not needed this year any more के बाद मैं इसको ओके कर दूंगी, ठीक है। जैसे मैंने ओके पे इसको क्लिक किया तो ये फाइल जो है ऑटोमेटिकली वो पार्कड सेक्शन में चली जाएगी। तो उसके बाद जो है मैं वापस अपने इनबॉक्स में पहुंच जाऊंगी जहां पे मुझे ये फाइल अब नहीं मिलेगी और वहां पे मैं नीचे पार्कड पे क्लिक करूंगी, ठीक है। जैसे मैंने पार्कड पे क्लिक कर दिया तो मैं पार्कड वाले सेक्शन में इस तरीके से चली जाऊंगी। वहां आपको एज सच कोई फाइल नहीं मिलेगी, लेकिन ऊपर एक ऑप्शन आएगा स्टेटस। स्टेटस पे लिखा है ड्यू एज ऑन डेट, यानी आज के डेट में कितनी फाइल्स जो है ड्यू है पार्किंग में Unpark करने के लिए। तो मैं वहां पे जो है क्लिक करूंगी तो इस तरीके से वहां पे ऑप्शंस आ जाएंगे। इनमें से मुझे जो भी ऑप्शन चाहिए तो मैं वहां पे जो है वो डाल दूंगी। मैं यहाँ पे फिलहाल ऑल कर देती हूँ सो that मेरी सारी पार्कड फाइल शो हो जाए। जैसे मैंने ऑल पे किया उसके बाद मैं सर्च पे क्लिक करूंगी और वहाँ पे जो है मेरी सारी पार्कड फ़ाइल जो है वो ओपन हो जाएँगी। देखिए जो मैंने अभी rotation of government employees park की थी वो भी मुझे यहाँ पे मिल गई, ठीक है। उसके बाद अब अगर मुझे कोई फ़ाइल जो है इस पार्कड से Unpark करनी है कभी भी ड्यू डेट से पहले, तो मैं क्या करूँगी काम, मैं उस फ़ाइल को जो है पहले सिलेक्ट करूँगी। सपोज़ मुझे यही रोटेशन ऑफ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वाली फ़ाइल को वापस अब Unpark करना है, तो मैं क्या करूँगी, मैं इसको जो है पहले साइड पे सिलेक्ट कर लूँगी, ठीक है। सिलेक्ट की मैंने इसको, उसके बाद ऊपर जो है Unpark लिखा हुआ, तो मैं इस Unpark पे क्लिक करूँगी। जैसे मैंने Unpark पे क्लिक किया तो इस तरीके का पॉपअप आपको शो हो जाएगा, यानी आपको अब जो है ये फाइल आपको क्यों चाहिए वापस, वो आपको रिमार्क्स में देना पड़ेगा। तो मैं रिमार्क्स में दे के, ठीक है, रिमार्क्स में दे के कुछ भी लिखूंगी, नीडेड this file या व्हाटएवर, उसके बाद मैं ओके कर दूंगी। जैसे मैं ओके करूंगी तो ये पार्कड जो फाइल थी ये Unpark हो जाएगी और कहाँ वापस आ जाएगी, मेरे इनबॉक्स में वापस आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो है जैसे मैंने ओके किया तो यहाँ पे ये फाइल जो है पार्कड के जो सेक्शन है वहाँ से हटके कहीं चली गई है। तो ये कहाँ चली गई है, ये मेरे इनबॉक्स में आ जाएगी, ठीक है। तो जैसे मैं अपने इनबॉक्स में क्लिक करूंगी तो वहाँ पे मुझे ये फाइल मिलेगी। नेक्स्ट हमें जो है हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है आज वो है सर्च और Advanced. सर्च क्या है, सिंपली आप इस पे अगर आपको फाइल का नाम याद है या फाइल नंबर याद है आप वो यहाँ पे लिख सकते हैं और सर्च कर सकते हैं एक फाइल को, that is search a file, ठीक है। उसके साथ साथ यहाँ पे साइड पे आपको एक ऑप्शन है Advanced का। तो ये Advanced क्या है, Advanced ऑप्शन पे अगर हम क्लिक करेंगे, चलिए पहले हम क्लिक ही कर लेते हैं। इसमें जैसे हम क्लिक करेंगे तो इस तरीके के विंडो पे हम लैंड करेंगे। यानी कि Advanced में क्या है, आपके पास बहुत सारे जो है तरीके दिए गए हैं एक फाइल को ढूंढने के, एक रिसीट को ढूंढने के या एक डिस्पैच नंबर को ढूंढने के, ठीक है। सर्च जो खाली हमने अभी देखा वहां पे आप फाइल का नंबर, नाम वगैरह लिख सकते हैं तो फाइल ढूंढ सकते हैं, लेकिन Advanced में आप जो है बहुत सारे तरीकों से, बहुत सारे पैरामीटर से फाइल भी ढूंढ सकते हैं, रिसीट भी ढूंढ सकते हैं और डिस्पैच भी ढूंढ सकते हैं, ठीक है। सपोज़ मुझे फ़ाइल ढूंढनी है तो मैं वहाँ पे जो है फ़ाइल पे क्लिक करूँगी। जैसे मैं फ़ाइल पे क्लिक करूँगी उसके बाद जो है मेरे पास अगर सब्जेक्ट है, मेरे पास अगर फ़ाइल नंबर है वो, या अगर मुझे सारी की सारी फाइल्स को सर्च करना है तो आप नीचे देखिए आउटपुट फील्ड में ऑल लिखा है, मैं ऑल पे क्लिक करूँगी या इन सभी फील्ड्स पे क्लिक कर लूँगी तो उसके बाद जो है मैं सर्च पे क्लिक मारूंगी तो मेरी सारी की सारी फाइल्स, not only मेरी, जो मेरे डिपार्टमेंट में जितनी सारी फाइल्स है वो शो हो जाएंगी, ठीक है। यानी कि अभी तक जितनी एचओडी लेवल पे मेरे डिपार्टमेंट ने फाइल्स बनाई है डिफरेंट सेक्शंस ने, वो मुझे शो हो जाएंगी, ठीक है। जैसे मैंने सर्च पे क्लिक मारा तो वहाँ पे मुझे बहुत सारी फाइल्स इस तरीके से दिखेंगी, ठीक है।
मैंने यहाँ पे उसको जो है ब्लर कर दिया है, लेकिन आप कंप्यूटर नंबर के नीचे देख सकते हैं ई नंबर ई नंबर, तो ये बहुत सारी फाइल्स जो है मुझे शो हो जाएंगी, ठीक है। वहाँ पे चाहे वो मेरे सेक्शन की हो या किसी और सेक्शन की हो, सारी की सारी फाइल्स जो भी डिपार्टमेंट में इस टाइम पे क्रिएट होंगी वो मुझे यहाँ पे दिख जाएंगी, ठीक है। लेकिन एचओडी लेवल पे मैं बात कर रही हूँ, because अभी जो है एचओडी लेवल पे ही जो इंट्रोड्यूस किया गया है ई ऑफिस। उसके बाद जो है आप साइड में हर एक फाइल के दो ऑप्शन देखेंगे, Pull Up एंड Details, ठीक। अगर हम Details पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा और अगर हम Pull Up पे क्लिक करेंगे तो क्या होगा। अगर हम Details पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से मेरी फाइल की डिटेल मुझे मिल जाएगी, ठीक है। यानी कि ये फाइल का नंबर क्या है, कब खुली, सब्जेक्ट क्या है और फाइल की मूवमेंट हिस्ट्री क्या रही, यानी ये फाइल कहाँ से कहाँ गई, क्या इसमें हुआ, किसके पास है, ठीक है। तो ये सारा जो है Details में मुझे मिल जाएगा। अब अगर आपको जो है कोई फाइल ढूंढनी है, आपके पास सब्जेक्ट आपको पता है क्या है, तो आपको ऑल करने की ज़रूरत नहीं है। आप सब्जेक्ट पे जाके उसमें डेमो लिख देंगे। जैसे मैंने डेमो लिखा, आप डेमो नहीं लिखेंगे, आप सॉरी सब्जेक्ट लिखेंगे, जो भी आपकी फ़ाइल का होगा आप वो वहाँ पे लिख देंगे। सपोज़ मुझे जो है मेरी फ़ाइल का नाम कुछ डेमो है तो मैंने सब्जेक्ट पे डेमो लिख दिया, ठीक है। और जैसे मैंने वहाँ पे सब्जेक्ट में डेमो लिख दिया तो उसके बाद मैं करूँगी किस पे क्लिक, सर्च पे। जैसे मैंने सर्च पे क्लिक किया तो वहाँ पे जो है डेमो नाम से जितनी सारी फाइल्स इस टाइम पे मेरे डिपार्टमेंट में मेरे एचओडी लेवल पे बनी हुई है डिफरेंट सेक्शंस में, वो सारी मुझे शो हो जाएंगी, ठीक है। Demo guidelines, demo file, demo GP fund case, जो भी है, ये ज़रूरी नहीं है मैंने बनाई हो, ये अलग अलग सेक्शंस ने बनाई है, ठीक है। तो ये सारी मुझे यहाँ पे शो हो जाएंगी, ठीक है। इसके बाद मुझे जो भी फाइल देखनी है, मुझे अगर किसी फाइल की डिटेल देखनी है, डिटेल मीन्स कि ये फाइल कहाँ से आई, कहाँ गई, किसके पास है, वो मुझे Details में आराम से मिल जाएगा। That means यहाँ पे एक हमारे पास ये चीज़ है कि जो फाइल मैंने नहीं बनाई, मेरे सेक्शन ने नहीं बनाई, किसी और सेक्शन ने बनाई, ठीक है, तो उस फाइल की भी मैं Details देख सकती हूँ। Details I mean खाली Details कि कहाँ बनी है, किसके पास है, क्या क्या मोमेंट्स हुए, किसने बनाई, उसके बाद किसके पास गई, उसके बाद किसके पास गई, वो Details मैं उस फाइल की देख सकती हूँ, ठीक है। उसके बाद उस फाइल को मैं ओपन नहीं कर सकती हूँ, बस फाइल की Details मैं देख सकती हूँ, मूवमेंट जिसे हम कहेंगे वो मैं देख सकती हूँ, किसके अंडर, Details के अंडर, ठीक है। अब है दूसरा ऑप्शन मेरे पास यहाँ पे Pull Up का, जो मैंने अभी आपको बताया। Pull Up का मतलब क्या है कि किसी के अकाउंट से फाइल को ज़बरदस्ती अपने अकाउंट में खींच के डाल देना। यानी अगर मेरे किसी दूसरे जूनियर के पास, सीनियर के पास फाइल है और वो आज आए नहीं है, बट मुझे वो फाइल चाहिए, तो मैं किस तरीके से उस फाइल को अपने पास ला सकती हूँ? मैं इसी तरीके से Advanced में पहले इस फाइल को सर्च करूँगी, जैसे मुझे वो फाइल मिलेगी उसके बाद मैं Pull Up कर सकती हूँ। Pull Up जो है उस दूसरे बंदे के अकाउंट से फ़ाइल को फोर्सिबली ड्रैग करके आपके अकाउंट में डाल देता है, ठीक है। सपोज़ मेरे पास यहाँ पे एक फ़ाइल है डेमो पोस्टिंग ट्रांसफर्स, ठीक है। ये किसने बनाई है? उल्फत अली ने बनाई है, ठीक है। अब अगर मैं इसके साइड से Pull Up पे क्लिक करूँगी तो इस तरीके से सामने मुझे एक जो है पॉपअप आएगा, रिमार्क्स वहाँ पे Pull Up है, ठीक है। उसके बाद मैं इसमें कुछ और भी रिमार्क्स ऐड कर सकती हूँ, ठीक है। सपोज मैंने किया Pull Up चेकिंग, मैं चेक कर रही हूँ या कुछ भी, ठीक। उसके बाद मैं रिमार्क्स में लिखने के बाद ओके कर दूंगी तो ये फाइल जो है डेमो पोस्टिंग ट्रांसफर्स, ये फाइल ऑटोमेटिकली वहाँ से पुल होके मेरे अकाउंट के इनबॉक्स में आ जाएगी। तो देखिए यहाँ से ये फाइल जो है डेमो ट्रांसफ़र पोस्टिंग्स वो गायब हो गई और ये ऑटोमेटिकली कहाँ पे आ जाएगी, ये ऑटोमेटिकली मेरे अकाउंट के इनबॉक्स में मुझे मिलेगी। लेकिन अगर मैं फिर इसकी Details चेक करूँगी वहाँ पे बाज़ाब्ता रिमार्क्स में चढ़ेगा कि मैंने इस फाइल को जो है फोर्सबली या फोर्स्ड Pull Up किया है, ठीक है। ये फाइल Pull Up का ऑप्शन जो है हमें इसे जो है सिर्फ इसलिए यूज़ करना है कि अगर आपकी हायरार्की में कोई बंदा नहीं आया है और उसके अकाउंट में फ़ाइल है जो आपको ज़रूरत है, तो आप किस तरीके से उस फाइल को लाओगे, Pull Up करके, बाज़ाब्ता उनसे परमिशन लेकर के। बट कभी कभार क्या हो जाता है कि हम जो है आ, इसे इलीगल तरीके से यूज़ कर भी सकते हैं, लेकिन करना नहीं है। That means किसी और सेक्शन की फ़ाइल है, हम जो है उसे ज़बरदस्ती अपने अकाउंट में लाएंगे कि ये देखने के लिए कि उन्होंने इसमें क्या लिखा है, उसमें क्या है, ठीक है। तो वैसा करने की ज़रूरत नहीं है। ये बस इसलिए ये ऑप्शन है सो that अगर जो फाइल आपको चाहिए आपकी हायरार्की में किसी बंदे के पास है, आपकी सेक्शन में किसी बंदे के पास है और वो बंदा आज लीव पे है, वो नहीं आया है और वो फाइल आपको ज़रूरत है, तब जाके आप Pull Up का ऑप्शन जो है यूज़ कर सकते हैं। इसे जो है किसी भी इलीगल या नेगेटिव इंटेंशंस के साथ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, because remarks में सारा इसमें चढ़ जाता है कि किसने फोर्सिबली Pull Up किया, क्यों Pull Up किया, कब Pull Up किया, फिर Pull Up करने के बाद इस फाइल के साथ क्या किया, वो सब इसमें जो है हिस्ट्री में आ जाता है। या Details पे जैसे क्लिक करेंगे वहाँ पे भी आराम से वो सब कुछ दिखेगा। तो जो बंदा जो है इसको चोरी करेगा, यानी कि फाइल को जो है मैलाफाइड इंटेंशंस के साथ Pull Up करेगा, तो वो सारा जो है बाकी बंदों को पता चल जाएगा जैसे ही वो इस फाइल की मूवमेंट या इस फाइल की Details देखेंगे, ठीक है। तो उसके बाद जो है अगर आपको अब यहाँ से बाहर जाना है, इस विंडो से बाहर जाना है, यानी कि Advanced से बाहर जाना है, तो आपके पास साइड पे कोई क्रॉस वगैरह नहीं दिखेगा। आपको जो है नेविगेशन मेनू से बाहर जाना है, ये जो तीन लाइन्स है इन पे क्लिक करना है। जैसे आपने इन पे क्लिक किया तो इस तरीके से जो है आपका मेन्यू आपका खुल जाएगा। और देखिए मैं अपने आप इनबॉक्स पे क्लिक करूंगी। जैसे मैं अपने इनबॉक्स पे क्लिक करूंगी फाइल्स के अंडर, तो वो जो मैंने Pull Up की थी उल्फत अली के अकाउंट से फाइल, वो मेरे जो है अकाउंट में आ गई है, डेमो पोस्टिंग्स एंड ट्रांसफर, ये मेरे फाइल्स के इनबॉक्स में आ गई है फाइल। तो अब मैं इस पर कुछ भी काम कर सकती हूँ, ठीक है।
तो उसके बाद ये फ़ाइल मैंने ओपन की, इस फ़ाइल पे मगर मुझे कुछ अटैच करना है, इस फ़ाइल में मुझे नोट ऐड करना है तो वो मैंने आपको सिखाया है किस तरीके से करना है तो वो मैं कर सकती हूँ। और उसके बाद या अगर मुझे ये वापस उल्फत को ही भेजनी है तो मैं सेंड बैक करूँगी, यानी जिस के अकाउंट से मुझे ये फ़ाइल आई है ये डायरेक्टली उसके पास ही वापस जाएगी, या अगर मुझे किसी और को सेंड करनी है तो मैं सेंड पे जाके इसको जो है भेज सकती हूँ। वो मैंने आपको लास्ट टाइम सिखाया है किस तरीके से जो है सेंड हम करते हैं, ठीक है। सेंड और सेंड बैक में यही डिफरेंस है। सेंड बैक अगर आप करेंगे तो फाइल उसी को वापस जाएगी जिसके अकाउंट से आपके पास आई है, और अगर खाली सेंड करेंगे तो आपको बाज़ाब्ता नीचे जो है एड्रेस देना है किसको आपको ये फाइल भेजनी है, ठीक है। नाउ देखिए यहाँ पे जो है मैंने सेंड कर दी है इस फाइल को वापस उल्फत अली को ही। तो जैसे मैं अपने सेंट आइटम्स में जाऊंगी ये देखने के लिए कि फ़ाइल कहाँ है, तो जो है मुझे वहाँ पे दिखेगी। यहाँ मैं आपको एक बात बता दूँ, जैसे आप जो है अपने अपने कोई फ़ाइल भेजी और आपको किसी भी वक्त ये देखने की ज़रूरत है कि ये फ़ाइल कहाँ है, किसके पास है, तो आप जो है अपने फाइल्स के अंडर जो सेंट है उसमें जाएंगे, फ़ाइल को जो है करंटली विद के अंडर देखेंगे, ठीक है। जैसे आपकी फ़ाइल इस तरीके से वहाँ पे आपकी भी विंडो खुलेगी, वहाँ पे जो है आप अपनी फ़ाइल देखोगे जो आपने सेंड की है, तो आप करंटली विद के अंडर जो है वो आता है कि इस टाइम पे ये फ़ाइल किसके पास है, ठीक है। हो गया ये भी। तो हमने जो है हमने देखा कि किस तरीके से हम एक फ़ाइल को पुल कर सकते हैं, ठीक। उसके बाद अगर मैंने इस फाइल की अब मूवमेंट्स जो है चेक की, ठीक, किस फाइल की जो मैंने अभी पुल की, मूवमेंट्स, फाइल को ओपन करके ऊपर इसमें एक ऑप्शन आता है मूवमेंट्स, मूवमेंट्स में मैंने क्लिक किया तो ये देखिए किस तरीके से आप अपनी मूवमेंट्स यानी सेंडर कौन है, किसको सेंड की, कहाँ से आई, और देखिए forced received pull up checking यानी रिमार्क्स में बराबर मूवमेंट्स में ये आ जाता है कि फाइल कहाँ से कहाँ गई, किसके पास से किसके पास गई, रिमार्क्स क्या थे, और अगर फोर्सबली Pull Up किया होगा तो automatically forced received pull up आ जाता है, ठीक है। तो नेगेटिव मैलाफाइड इंटेंशंस के साथ किसी भी सेक्शन की कोई भी file Pull Up करने की कोशिश भी करना जो है वो गलत है, unbecoming of a government employee है, ठीक है। ये आप फाइल के मोमेंट्स के अंदर जो है देख सकते हैं। फिर से मैं आपको दिखाती हूँ ये फाइल इस टाइम किसके पास है, उल्फत अली के पास है, ठीक है। अगर मैं इस फाइल को जो है ओपन करती हूँ, ओपन के अंडर देखिए, अगर मैं फिर से दिखाती हूँ, मैंने इस फाइल को ओपन किया तो ओपन के ऊपर जो है मूवमेंट्स का एक ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, जैसे noting, correspondence, draft, reference link, details, movements. जैसे मैं मूवमेंट्स पे क्लिक करूँगी तो इस तरीके का मेरा जो है वहाँ पे आ, ये खुलेगा और वहाँ पे इस फाइल की सारी मूवमेंट्स जो है वो शो हो जाएगी, यानी कि ये फाइल कहाँ कहाँ किस किस के पास गई है, ठीक है।
नेक्स्ट, अब मैं वापस जो है किसमें जाती हूँ, Advanced में जाती हूँ और वहाँ से ये फाइल जो है सर्च करूँगी। Advanced में मैं गई, उसके बाद जो है मैंने सब्जेक्ट डायरेक्टली डेमो लिख दिया, because मुझे पता है इस फाइल का सब्जेक्ट डेमो पोस्टिंग्स ट्रांसफ़र था। तो जैसे डेमो लिख दिया, सब्जेक्ट में सर्च करूँगी फाइल, तो सर्च के बाद जो है वहाँ पे सारी फाइल्स जो है आ जाएंगी डेमो के नाम से। तो देखिए ये फाइल भी आ गई, डेमो पोस्टिंग्स एंड ट्रांसफ़र, ठीक है। अब मैं इस डेमो पोस्टिंग ट्रांसफ़र की Details यहाँ से भी चेक करूँगी। एक तो मैंने डायरेक्टली फाइल को ओपन करके मूवमेंट से चेक कर लिया, दूसरा जो है मैं आ, जो है Advanced में जाके फाइल को सर्च करके Details पे चेक कर सकती हूँ। जैसे मैं Details पे चेक करूँगी तो देखिए यहाँ पे भी जो है इस फाइल की Details से मुझे पता चला कि इस फाइल को फोर्सिबली Pull Up किया गया। किसने Pull Up किया वो भी साइड में चढ़ता है, मैंने वो हाइड किया हुआ है, ठीक है। तो आप वन, जहाँ पे मैंने वन का एरो है वहाँ पे है फाइल किस किस के पास कहाँ कहाँ से गई है, और वहाँ पे पता चलता है, नाम होता है कि किसने फोर्सबली Pull Up किया, और उसके बाद आप इस हिस्ट्री को प्रिंट भी कर सकते हो, ठीक है, जो एरो टू के अंडर दिखाया गया है। इतनी बात आपको समझ आई। Advanced के अंडर आप जो है फाइल सारी की सारी फाइल्स किसी भी सेक्शन की अपने जो आपके डायरेक्टरेट है या आपका डायरेक्शन ऑफिस है, आपका हेड ऑफिस है, वहाँ पे जितनी सारी सेक्शंस है उनकी फाइल्स आप चेक कर सकते हैं। चेक मतलब देख सकते हैं कौन कौन सी फाइल है, किस किस सेक्शन के पास है, किस किस के पास है। तो वो सारी फाइल्स जो है Advanced के अंडर आप शो कर सकती हैं आपको, और उसके बाद आप फाइल की Details पे जाके ये देख सकते हैं फाइल किसके पास है, कहाँ है। फाइल के साथ साथ वहाँ पे Pull Up ऑप्शन आएगा, Pull Up से आप फोर्सिबली अपने अकाउंट में किसी की भी फाइल को ड्रैग कर सकते हो, उसे ओपन कर सकते हो, ठीक है। लेकिन वो जो है इलीगली नहीं होना चाहिए, मैलाफाइड इंटेंशंस के साथ नहीं होना चाहिए, बस इसलिए होना चाहिए कि आपको वो फाइल जो है ऑफिशियल कैपेसिटी में ज़रूरत थी और वो बंदा प्रेजेंट नहीं था, इसलिए आपने जो है फाइल को फोर्सिबली Pull Up किया, ठीक है। नाउ अगर आपको कोई भी रिसीट, जो भी आपने रिसीट बनाया है, जितने सारे भी रिसीट्स आपने आपने क्या, जितने सारे आपके डिपार्टमेंट में रिसीट्स अभी तक बने हैं, ठीक है, आपके एचओडी लेवल पे जितने सारे बने हैं, because फिर से बता रही हूँ अभी एचओडी लेवल पे ही इंट्रोड्यूस किया हुआ है, जितने सारे रिसीट्स जो है एचओडी लेवल पे अभी तक बने हैं, जितना सारा डाक जो है डायराइज होके जो है ई डाक बना है, वो सारे के सारे, चाहे आपके सेक्शन से बने हो या किसी और के सेक्शन से बने हो, वो आपको जो है Advanced के अंडर रिसीट्स का जो ऑप्शन है उसमें मिल जाएगा। उसी तरीके से आप जो है रिसीट्स पे Advanced पे पहले जाएंगे, फिर रिसीट्स पे क्लिक करेंगे, उसके बाद वहाँ पे जो है आप ऑल पे भी क्लिक कर सकते हैं या जो जो फील्ड आपको ज़रूरत है उस फील्ड पे आप क्लिक करके सर्च रिसीट्स कर सकते हैं। सर्च रिसीट्स कर लिया तो इस तरीके से सारे के सारे रिसीट्स जो है वो आपको मिल जाएंगे, चाहे वो किसी भी सेक्शन से क्रिएट हुए हों, ठीक है। तो हर रिसीट के साइड से उसी तरीके से Pull Up और Details आपको आएगा। Details में रिसीट की Details और Pull Up से जो है रिसीट जो है आप Pull Up करके, चाहे वो किसी के भी अकाउंट में हो, आप उसे अपने अकाउंट में फोर्सिबली ला सकते हो, ठीक है। लेकिन ये चीज़ याद रखिएगा कि Details में और file movements में वो रिमार्क्स में ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है कि किसने वो file या किसने वो रिसीट Pull Up किया था, ठीक है, और कब किया था और फिर वापस कब भेजा, वो सारा का सारा उसमें जो है ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट आ जाता है। चाहे आप Pull Up में कोई रिमार्क्स डालो या ना डालो, वहाँ पे जो है आ, वो ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है, ठीक है। तो मैं Details पे अगर किसी के रिसीट के Details पे मैं क्लिक करूँगी तो इस तरीके से वहाँ पे मुझे रिसीट की सारी की सारी Details मिल जाती है और आप ये रिसीट डाउनलोड भी कर सकते हैं। file डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, उसमें ये ऑप्शन नहीं है। अलबत्ता जो भी ये रिसीट आपने बनाया है, ई डाक जो भी है, ये आप डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूँ, मेरे हिसाब से मतलब ये ऑप्शन जो है शायद मेरे हिसाब से, ये मेरा ओपिनियन है, एनआईसी को अपडेट करना पड़ेगा। Because क्या हो जाता है, सपोज़ मैं अगर एडमिनिस्ट्रेटिव सेक्शन में हूँ, मैंने कोई file स्कैन करके उसका रिसीट बना के ई file बना दी, ठीक है। तो यहाँ एक जो है डिसएडवांटेज मुझे ये लगता है कि सपोज़ टेक्निकल सेक्शन का कोई बंदा जो है वो बेसिक्स सॉरी Advanced में जाके रिसीट्स में जाके मेरा कोई भी रिसीट सर्च कर लेगा और उसे आराम से डाउनलोड करके ओपन करके देख सकता है। तो इस हिसाब से अगर मैंने कोई file जो है वो स्कैन करके अपलोड की हुई है, उसको डाक ई डाक बनाया है यानी रिसीट बनाया है, तो वो कोई भी सेक्शन जो है आसानी से डाउनलोड करके देख सकता है कि इस file में क्या क्या कम्युनिकेशंस हैं। तो मेरे हिसाब से इस ऑप्शन को शायद एनआईसी को रिविज़िट करना चाहिए, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे रिसीट है मैं इसको आराम से डाउनलोड कर सकती हूँ, चाहे ये मैंने बनाया हो चाहे किसी और सेक्शन से बनाया गया हो, तो मैं इसको डाउनलोड यहाँ पे कर सकती हूँ। और आ, ये किसी को पता भी नहीं चलेगा कि ये किसी ने डाउनलोड किया कि नहीं। सपोज़ अगर मेरे पास कोई ट्रांसफ़र्स की file है, मैंने वो स्कैन करके ई ऑफिस में अपलोड कर दी है, ई file बना दी है, तो ऑब्वियसली पहले मुझे उसका रिसीट बनाना है, है ना। तो वो रिसीट जो है रिसीट सेक्शन में जाके कोई भी आसानी से डाउनलोड कर लेगा और उसे पता चल जाएगा कि मेरी file में क्या क्या डाक था। तो ये शायद एक डिसएडवांटेज है यहाँ पे, जो मेरे हिसाब से, मैं अपना ओपिनियन बता रही हूँ, एक मतलब शायद एनआईसी को रिविज़िट करना चाहिए। तो छोड़िए, यहाँ पे आप जो है अगर आप रिसीट्स को सर्च कर रहे हैं बाय सब्जेक्ट या बाय आपके पास रिसीट नंबर है, तो आपको Advanced में जाके रिसीट पे जाके जो है वहाँ पे और लिखना है सब्जेक्ट में या कंप्यूटर नंबर देना है, उसके बाद सर्च करना है और इस तरीके से आपका रिसीट जो है सामने आ जाएगा, उस पर सारी Details आएंगी और आप उस रिसीट को डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है।
नाउ मैंने आपको पहले ही बताया कि मुझे बहुत सारे लोगों ने ये मैसेज की है कि जो रेफरेंसेस है नोटिंग्स में वो हमें फिर से सिखाइए, तो मैं वो टॉपिक फिर से यहाँ पे रिपीट करना चाहूँगी। उसमें क्या है, आप जैसे एक फ़ाइल में जाएंगे, आपने फ़ाइल को ओपन किया, उसके बाद जो है आप ऐड ग्रीन नोट करें या ऐड येलो नोट करें। जैसे आपने वो किया, आप कुछ नोट लिख रहे हैं, ठीक है। अब आपको जो है कम्युनिकेशन साइट से कोई भी पेज जो है वो रेफ़र करना है। फिजिकल file में आप डायरेक्टली फ्लैग लगाते थे, यहाँ पे फ्लैग आप नहीं लगाएंगे। आप क्या लिखेंगे, पहले अपना नोट जो भी लिखना है वो लिखेंगे, फिर आप लिखेंगे रेफ़र। अगर आपको कॉरस्पॉन्डेंस साइड करनी है तो लिखेंगे सी एस, फिर उसके बाद डैश देंगे और जो वाला पेज नंबर कॉरस्पॉन्डेंस साइड से आपको रेफर करना है वो लिखेंगे, ठीक है, C S dash page number. Suppose यहाँ पे मुझे थर्ड पेज रेफर करना है तो मैंने लिखा सी एस डैश थ्री। इस सी एस डैश थ्री को मैं ड्रैग करके माउस से हाईलाइट करूँगी, ठीक है। देखिए मैंने हाईलाइट किया हुआ है इसको, ठीक। तो उसके बाद जो है मैं रेफरेंसेस पे जाऊंगी, जो एरो जहाँ पे है रेफरेंसेस पे जैसे मैं गई वहाँ पे मेरा इस तरीके से पॉपअप आ जाएगा। मैं वहाँ पे पेज नंबर पे दूंगी थ्री, ठीक है, थ्री मैंने दिया, उसके बाद मैं ओके करूँगी तो इस तरीके से ये अंडरलाइन होके ब्लू में आ जाएगा सी एस डैश थ्री मेरा, ठीक है। आप सी एस लिखेंगे, डैश देके पेज नंबर लिखेंगे, फिर इसको पहले माउस से जो है हाईलाइट करेंगे। हाईलाइट करने के बाद आप जो है रेफरेंसेस पे जाएंगे, वहाँ पे उसके बाद जो जो ऑप्शंस आएंगे वो आप करते जाएंगे, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपको नोट जो है वो रेफर करना है तो पहले आप क्या जाएंगे, प्रीवियस नोटिंग पे जाएंगे, वहाँ क्लिक करेंगे। जैसे आपने प्रीवियस नोटिंग पे क्लिक किया तो वहाँ पे आपके नोट्स आ जाएंगे। उसके बाद आप अपना नोट जो है वो इस तरीके से लिखेंगे जो भी लिखना है, और जो भी नोट साइड आपको जो है रेफर करना है आप एन एस डैश वो लिखेंगे। सपोज एन एस मुझे पहला नोट रेफर करना है तो मैंने एन एस डैश वन लिखा। एन एस डैश वन लिखने के बाद मैं इस एन एस डैश वन को जो है हाईलाइट करूँगी। हाईलाइट करने के बाद जो है मैं रेफरेंसेस पे जाऊंगी, रेफरेंसेस पे क्लिक करूंगी, उसके बाद वहाँ से मेरा इस तरीके का जो है पॉपअप शो हो जाएगा। मैं वहाँ पे बाय पेज नंबर, नोटिंग का मुझे पेज नंबर रेफर करना है वन, या मैं नोट नंबर वन जो है वो रेफर कर रही हूँ, उसमें मैं देखूंगी। सपोज़ मुझे नोट नंबर वन ही रेफ़र करना है तो मैं नोट नंबर पे क्लिक करूँगी, उसके बाद नोट नंबर वन वहाँ पे चढ़ाऊँगी और ओके करूँगी, और इस तरीके से जो है ये एन एस डैश वन जो है अंडरलाइन होके ब्लू में आ जाएगा। तो इस तरीके से मेरा नोट जो है वो रेफ़र हो जाएगा। जब मैं ये फ़ाइल किसी बंदे को आगे सेंड करूँगी, वो जब खोलेंगे तो उन्हें नोट ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, वो बस इस हाईलाइटेड पोर्शन पे क्लिक करेंगे और ऑटोमेटिकली जो है उनका नोट शो हो जाएगा, ठीक है। उनको नोट पॉइंट वाइज ढूँढने की ज़रूरत नहीं, उनको बस नोट पे क्लिक करना है, एन एस डैश वन उनका पहला नोट शो हो जाएगा। या उनको कॉरस्पॉन्डेंस में जाना है, कॉरस्पॉन्डेंस की कोई जो है वो आ, मतलब पेज उनका उसका देखना है तो वो सी एस डैश थ्री पे जाएँगे या जो भी उनने रखा होगा तो वहाँ पे क्लिक करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली उनको साइड से शो हो जाएगा, ठीक है। पहले आप कॉरस्पॉन्डेंस रेफर करने के लिए सी एस डैश वो नंबर लिखेंगे, फिर उसको जो है माउस से हाईलाइट कर देंगे ड्रैग करके, उसके बाद रेफरेंसेस पे जाएँगे और फिर अपना नंबर देंगे, ठीक है। आई होप आपको समझ आया। विद दिस आज का जो है वीडियो वो मैं कंक्लूड कर देती हूँ यहाँ पे ही। तो नेक्स्ट में देखेंगे जो जो ऑप्शंस मैं देखूँगी, अगर कुछ कुछ बचे हैं तो वो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन, कोई भी कमेंट हो तो आप मुझे फेसबुक पेज पे नो द सर्विस रूल्स पे लिख सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं know the rules one two three at Gmail dot com या कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अगर आपको फिर से कोई चीज़ समझने की ज़रूरत है तो मैं नेक्स्ट वीडियो में जिस तरीके से आज मैंने रिपीट किया उसमें रिपीट करूँगी। तो मैं यहाँ पे आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बिकॉज़ बहुत सारे कमेंट्स मुझे आते हैं कि हमें जो है ये वीडियो नहीं मिल रहा, वो वीडियो नहीं मिल रहा। वीडियो इसलिए नहीं मिल रही आपको बिकॉज़ आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। वंस आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो सारे के सारे वीडियोज़ आपको शो हो जाएँगे, वो भी आपको जो है एक जिस तरीके से मैंने अपलोड किए हैं उसी तरीके से आपको जो है from the oldest to newest जो है शो हो जाएँगे। विदाउट सब्सक्राइब किए हुए आपको ये वीडियोस जो है शो नहीं होंगे सारे के सारे, अगर होंगे भी तो हैफेजर्ड मैनर में हो जाएँगे, ठीक है। विद दिस आज का वीडियो मैं कंक्लूड करती हूँ। अगर कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी आपकी हो तो आप प्लीज़ मुझे जो है लिख दीजिएगा। Thank you so much.